नमस्कार दोस्तो आज मैं लगाने वाला हूँ सैतूत की कटिंग और इसको कैसे लगाना है मैं सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो वीडियो एंड तक वोच जरूर करें और आप चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तो द चैनल करें मैं आपको ग्रो कर के दिखाने वाला हूँ तो देखिए दोस्तो मैंने दो टाइपी कटिंग लिया है एक जो कटिंग है वह का साइज ऑ करीवां आपका टेर देड़ का साइज और दोसरी कटिंग का साइज है उसका है आपका 15-20 cm के कटिंग का साइज लिया है और जो इसा ब्रीत होता है जो इसके मोटाई होने चाहिए वो आपकी आदा सेंटिमेटर ही से मोटी आपको कटिंग नहीं लेनी है और देखे कटिंग कटने के बाद मैंने इससे पर साफ कट लगाया है सार्प कट लगाने के बाद तो देखिए मैंने इसमेच थोड़ा सा इसको अपने चाकू से या फिर आप जो भी आपके पास होगा उससे आप थोड़ा चील ले ले लिए ताकि जो रोट्स हैं वो उसकी आसानी से निकल सके तो देखिए मैंने कटिंग में अपना साफ कट लगा है और उपर से थोड़ा सा कटिंग को अच्छे से साफ कर लिया है ताकि जो मेरी रोट्स हैं वो अच्छे से ग्रो कर पाएं तो देखिए कटिंग को कट करने के बाद इसके बाद मुझे को क्या मैंने एक साथ में क्या लिया है जब मैं कटिंग को अपनी लगाऊंगा तो इसको किस तरे से लागाना है उसके लिए आप हार्मोंस FROM यूज कर सकते हैं अगर आपके पास शिर्य नहीं है तो आप एलो वियरा है तो आपके पास यूज कर सकते हैं क क्यूंकि एलो अपका हार्मोन 흥 पाउडर की तरह काम करता है ऐदा हूं इसके लिए देखे पहले मैंने मिट्टी जो लिया है मैं आप्से तूरी कि यत्या को लगाने वाला हूं था इंधा उसके छथिसका उसके लिए पहले वीडियो बनाए हूग ढयत है ded Inser तो देखिए इसके लिए सबसे पहले मैं को क्या करना होगा अपनी कटिंग के लिए इसमें स्पेस बना रहा हो कुछ गड़्टे करने होंगी तो गड़्टे का साइज होना चाहिए कम से कम अगर आपका दो फिट की कटिंग है तो फिर आपको कम से कम 10 cm तक का गड़्धा कर लेना है और उसके बाद अगर आपकी कटिंग का साइज पीस से 15 cm है तो उसके लिए आपको कम से में 5 cm तक का गड़्धा कर लेना है तो देखिए मैंने अपने कुछ गड़्डे कर लिया है जिर में अपनी कटिंग को लगाने वाला हूँ अप गड़्टे में आपको उन पर प्रोपोगेट नहीं होगी इसलिए मैंने अलग से लगड़ी लिए उससे मैं गड़्धा कर रहा हूं और गड़्धा करने के बाद मैं अपनी कटिंग को लगाऊंगा कि आपको कैसे अपनी कटिंग को लगाना है तो देखिए दोस्तों मैं अपनी कटिंग का जो निच करनी है और कर तरफ कि चारप तरफ कि अच्छे से मिट्टी से सटेट हो बादे तो इस तरीके से आपको अपनी कटिंग अपने घड़। में लगानी है तो जल्दी से अपनी सारी कटिंग जो आप दो फिट वाली कटिंग है क्टिंग है और जो 20 से सेंटिमेंटर वाली कटिंग है दोनों को ही अपने गड़ों में लगा देता हूं और लगाने के बाद उसे अच्छी तरह मिट्टी से टाइटली बाइंड कर देता हूं ताकि जो हिले डूलेना उसके बाद आपको करना क्या है मैं बता देता हूं आपको तो देखिए मैंने कटिंग को लगा दिया है अब मैं अपने 15 से 20 सेंडिमेटर वाली कटिंग को भी लगा देता हूं जो इनके गड़्डे के स्पेस है मैं काफी दूर दूर रखे हैं कभी बाद में जबी कटिंग ग्रो होंगी तो मैं इसको अच्छे से निकाल सकता हूं अगर मैं पास-पास कटिंग को लगा दूँगा क्या होगा इनकी रोट आपस में मिल जाएगी और जब इसको मैं निकालोंगा कहीं दूसरी प्लेस पे लगाने के लिए तो क्या होगा फिर यह आपस में तूटने लगेगी तो अच्छे से प्रोप्रोगेट नहीं हो पाएगा हमारा पेड़ त देता हूं जल्ली से मिन कटिंग को लगा देता हूं कटिंग लगाने के बाद आपको सिंपल एक काम करना आएं पक्य पास वैक्स तो उपर जब और आपके पार अपके पास दोटा तो यह पर आपके पास वैक्स नहीं है आगर आप नाँक के घर पे गोबर वेगर हम जरूर मिल जाएगा तो इस कटिंग के ऊपर गोबर लगा दीजिए मैं इस पे गोबर लगाने वाला हूं क्योंकि मेरे पास वैक्स नहीं है तो इसलिए मैं इसके ऊपर गोबर की कैपिंग कर दूँगा कैपिंग करने से क्या होगा इसकी ऊपर की आपको पानी आपको याद रखना है कि आपको पानी जरूरोर देना है तो अपको पानी जरूर देना है देली और पानी देने के बाद मैं कुछ दिनों बाद रखाऊ होंगा कि जो मेरी कटिंग कैसी ग्रो कर रही है कैसी नहीं चलिए दोस्तों मैं आपको कुछ दिन बाद मिलता हूं अब